Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे volcanic Landforms के बारे में। Volcanic Landforms, देखो ये लास्ट टॉपिक है आपका। लास्ट टॉपिक की सिग्निफिकेंस समझो, क्यों पढ़ रहे हैं वो मैं आपको कनेक्ट करवाता हूं। आप चैप्टर पे अगर गौर करोगे तो क्या है, interior of the earth. अब अर्थ के इंटीरियर के बारे में जानना है। अर्थ के इंटीरियर के बारे में हमें जानकारी कहां से मिलेगी? तो हमने देखा कुछ डायरेक्ट सोर्सेज होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट सोर्सेज होते हैं। ठीक है, कहानी आ गई समझ में। अब वॉल्केनो के बारे में आपने पिछले video में पढ़ के आए, तो मैं आपसे कहूं कि अर्थ का इंटीरियर के बारे में आपको इतना पता है कि अर्थ में क्रस्ट है, ठीक है, क्रस्ट के बाद में एक मेंटल है पूरी, मेंटल के बाद में जैसे अंदर क्या आ जाती है, कोर आ जाता है, ठीक है, कोर, मेंटल और ये क्रस्ट। तो अब आपको इतनी चीजें पता है। और मैं आपसे कहूं कि इस इंटीरियर में अलग अलग स्ट्रक्चर भी है, जैसे क्रस्ट है तो क्रस्ट के अंदर भी अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर्स हैं, तो हुआ तो वो भी इंटीरियर का ही पार्ट। तो इस सेंस में हम अर्थ के, ये जो हमारा जो चैप्टर है interior of the earth, तो अर्थ के इंटीरियर में क्या-क्या स्ट्रक्चर्स हैं वो इस video में जानने वाले हैं। अब इस video में volcanic लैंडफॉर्म लिखा है, तो volcanic लैंडफॉर्म मतलब क्या है कि वॉल्केनो के कारण, अब वॉल्केनो अंदर से ही आ रहा है ना, एक तरह से देखा जाए तो अर्थ के अंदर में मैग्मा है और वो मैग्मा बाहर आ रहा है और वो पूरी वॉल्केनिक एक्टिविटी हो रही है, तो उन्हीं एक्टिविटीज से अर्थ के इंटीरियर में कुछ स्ट्रक्चर भी बनते हैं, कुछ लैंडफॉर्म्स भी बनते हैं। तो इस सेंस में उन्हें volcanic Landforms कहा जाता है और वो volcanic Landforms हम इस video में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। अब एक और चीज समझो कि दो तरह के लैंडफॉर्म्स होते हैं, एक इंट्रूसिव होता है, एक एक्सट्रूसिव होता है। इंट्रूसिव, एक्सट्रूसिव। इंट्रूसिव मतलब क्या, जो अर्थ के अंदर बना। एक्सट्रूसिव मतलब जो अर्थ के बाहर बना है। इंट्रूसिव में देखो जरा क्या होता है, मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल बताता हूं, ठीक है, कि ये आपने एक माउंटेन देख लिया, तो ये माउंटेन जो है ये अर्थ सरफेस, आप यहाँ खड़े हो, ठीक है, आप ये यहाँ पे खड़े हो, तो ये माउंटेन जो है वो सरफेस के ऊपर है, बाहर है, तो उसे हम क्या कहेंगे, एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म कहेंगे। अब अगर मान लो कि कोई स्ट्रक्चर है, जैसे ये एक बैथोलिथ है, बैथोलिथ क्या अभी बताऊंगा मैं, ठीक है, वो अर्थ के अंदर बना है, इंटीरियर में बना है, तो उसे हम इंट्रूसिव लैंडफॉर्म कहेंगे। आगे ना समझ में? तो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म या फिर इंट्रूसिव लैंड और एक्सट्रूसिव लैंड, ये आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा। तो अर्थ के इंटीरियर में क्या क्या है वो सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी। क्या होता है और वो कैसे बनेंगे, तो लावा जो है, तो lava after cooling develops into igneous rock, ठीक है। अब लावा बाहर आ गया, बाहर आने के बाद में यहाँ पे क्या हो गया, सूख गया, after cooling it develops into igneous rock, igneous rock बन गई वो, ठीक है। आ, अब ये जो कूलिंग है ना, अब देखो बाहर आके तो ठंडा होगा ही होगा, आपको इतना पता है, लेकिन कभी-कभी जरूरी नहीं कि हर मैग्मा जो है वो मैग्मा बाहर आएगा और या फिर कह सकते हैं लावा हमेशा बाहर ही देखने को मिलेगा। कभी-कभी वो अर्थ की क्रस्ट में मैग्मा चैम्बर से तो निकला, फॉर एग्जाम्पल जैसे ये पूरी क्रस्ट है, ठीक है, क्रस्ट के नीचे यहाँ ये मैग्मा चैम्बर है मान लो मेंटल में, ठीक है। अब ये मैग्मा चैम्बर से इस तरह से क्या हो रहा है, लावा ऊपर की तरफ तो आया, तो कुछ लावा तो ये बाहर आ गया वॉल्केनिक इरप्शन में और यहाँ आके इग्नियस रॉक बन गया, लेकिन कुछ लावा ये अर्थ में यहाँ अंदर भी रह गया होगा। अब ये अंदर भी कूलिंग होती है कभी-कभी, आया ना समझ में? तो this cooling may take place either on reaching the surface, बाहर आके ठंडा हो सकता है, रॉक बन सकती है, और while the lava is still in the crustal portion. Crustal portion मतलब क्या है कि जो क्रस्ट वाला पार्ट है, तो मैग्मा चैम्बर से तो ऊपर उठ गया है वो, लेकिन क्रस्ट वाले पार्ट में आके भी लावा ठंडा हो सकता है। तो इस तरह से कूलिंग इंटीरियर में भी होती है अर्थ के, ठीक है, मतलब वो आ, कह सकते हैं अब क्या बनेगा, इंट्रूसिव लैंडफॉर्म बनेगा। अर्थ के अंदर ही कूलिंग हुई है ना, तो वो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म बनेगा, तो ये कूलिंग अंदर भी हो सकती है, ठीक है। तो depending on the depending on the location of cooling of lava, igneous rocks are classified as volcanic rocks, ठीक, cooling at the surface, and plutonic rocks cooling, cooling in the crust. तो ये यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से क्लासिफाई कर दिया गया है कि जो कूलिंग है अंदर भी हो रही है बाहर भी हो रही है। तो depending on the location of cooling of lava, मतलब लावा ठंडा कहां हुआ है, igneous rocks are classified as volcanic rocks. तो अगर मान लो रॉक लावा बाहर आके ठंडा हुआ है तो उन्हें वॉल्केनिक रॉक कहा जाएगा, कूलिंग एट द सरफेस, ठीक है। और अगर वही लावा अंदर रह गया, ठीक है, तो अगर क्रस्टल पोर्शन में ही कूलिंग वाली प्रोसेस होती है तो उसे प्लूटोनिक रॉक कहा जाएगा। Plutonic rocks are those structures, those landforms which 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 are formed due to the cooling of lava in the crustal portion. Clear हुआ ये? तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, ध्यान रहेगी ये पूरी, ठीक है। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं, देखो अब हम interior of the earth पढ़ रहे हैं, तो उस इंटीरियर ऑफ अर्थ में हम देखेंगे कि वॉल्केनिक एक्टिविटीज के कारण जो प्लूटोनिक रॉक्स बनती है, तो प्लूटोनिक रॉक्स को हम पढ़ेंगे। प्लूटोनिक रॉक्स क्या है, मतलब रॉक्स या फिर क्या कहते हैं lava which is cooled in the crustal portion, crust के अंदर जो बना है, ठीक है। तो plutonic rocks assume different intrusive forms, तो अलग अलग तरह की इंट्रूसिव रॉक जो है अर्थ के अंदर जो बनी है, ठीक है, उन्हें प्लूटोनिक रॉक कहा जाता है। और वो प्लूटोनिक रॉक जो है वो अलग अलग स्ट्रक्चर, अलग अलग शेप ले लेती है, उन्हें हम जानने वाले हैं। ये था पूरा इंट्रोडक्शन। तो आप कनेक्ट कर पाए ना कि हम क्या पढ़ेंगे। तो आप देखो किस किस तरह के स्ट्रक्चर लेती है वो, ठीक है, किस किस तरह के स्ट्रक्चर लेती है। तो हम जैसे देखेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी दिए, एक्सट्रूसिव इंट्रूसिव दोनों दे दिए। फिर उसके बाद में बुक में जो आपको बताया, जैसे बैथोलिथ्स के बारे में पढ़ेंगे हम, लेकोलिथ्स के बारे में, लेपोलिथ्स, पैकोलिथ्स और सिल्स के बारे में पढ़ेंगे और डाइक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ये इतने सारे स्ट्रक्चर जो हैं, ठीक है, नाम सुन के ऐसा लग रहा होगा पता नहीं क्या है, लेकिन बिलीव मी, ठीक है, पूरा वीडियो लेक्चर देखना, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। क्या होता है बच्चे इस टॉपिक पे, जैसे आप उन्होंने पढ़ा बुक में, बुक में पढ़ा, सीधे बाउंसर लगी, उन्होंने सोचा टिपिकल है, कठिन है, डिफिकल्ट है, इसको छोड़ो। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर हम उसको टाइम देंगे ना, समय दो जरा थोड़ा सा टॉपिक को, समय दोगे तो सब चीजें अपने आप समझ में आ जाएगी, ठीक। चलो देखते हैं तो क्या किस किस तरह का स्ट्रक्चर। जैसे अगर आप देखोगे तो मोटा माटी आपको यहाँ पे जो बुक में डायग्राम है इससे समझ में आ जाएगा कि एक्सट्रूसिव में तो क्या हो जाएगा, लावा से लावा मैसा बनता है, लावा प्लेटू बनता है। फिर उसके बाद में आप देख लो एश फ्लो जो हो रहा है, एश फ्लो के बाद में आप लावा फ्लो हो गया, कंपोजिट वॉल्केनो का जो डोम बनता है, जो माउंट बनता है ना, कंपोजिट वॉल्केनो पढ़ के आए पिछले वीडियो में, तो वो सारा सब कुछ क्या हो गया, वो तो एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म बना है। इंट्रूसिव में अगर आओगे आप तो इंट्रूसिव में जैसे क्या बन गए, सिल बन गए, ये सिल ये हो, ठीक है, ये सिल है। अभी क्या है सिल आपको समझाऊंगा अच्छे से। उसके बाद जैसे बैथोलिथ बन गया, ठीक है, लैकोलिथ बन गया, डाइक बन गई, ये डाइक हो गई, ठीक है, इरोडेड लैकोलिथ हो गया। तो ये सारी चीजें जो है, ये सारी चीजें, ये सारे जो स्ट्रक्चर्स बने हैं, ये क्या है वो मैं आपको समझाता हूं। तो वो क्या होगा, एक तरह से वो प्लूटोनिक रॉक है which have assumed different intrusive forms.
Such as batholiths, laccoliths, lopoliths, phacoliths, sills और साथ ही साथ में डाइक्स। तो ये सारा सब कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं बहुत आसानी से, ठीक। पहला देखते हैं हम बैथोलिथ्स। बैथोलिथ्स क्या होते हैं देखो, तो large body of magmatic material that cools in the deeper depth of the crust develops in the form of large domes. तो अब ये बड़ा सा डोम आपको देखने को जो मिल रहा है, किस चीज का? मैग्मा का। मैग्मा चैम्बर से ऊपर उठ गया है, मैग्मा चैम्बर से ऊपर उठ गया है लावा, मतलब जो मैग्मा है, सॉरी लावा तो जब बाहर आ जाएगा तब कहेंगे ना उसको, तो मैग्मा चैम्बर से मैग्मा ऊपर उठ गया है और वो आके एक बड़ा सा क्रस्टल पोर्शन में एक बड़ा सा डोम लाइक स्ट्रक्चर उसने बना लिया है, ठीक है। क्रस्टल पोर्शन में एक बड़ा सा डोम लाइक स्ट्रक्चर बना लिया है, उसे बैथोलिथ कहा जाता है, उसे बैथोलिथ कहा जाता है। तो large body of magmatic material that cools in the deeper depth of the crust, crust की डीपर डेप्थ में वो जो ठंडा हो गया है, मैग्मा आया लेकिन वो ठंडा होकर वहीं पे अगर जमने लग जाता है, मान लो बाहर नहीं आ रहा है, हर मैग्मा जरूरी नहीं कि वो बाहर एक्सप्लोड करेगा कि जितना भी मैग्मा है वो बाहर आना ही है, उसको बोलना नहीं हम तो बाहर जाएंगे जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं, जिद्दी नहीं होते वो आपकी तरह, ठीक है। अंदर ही क्या हो जाते हैं, ठंडे हो जाते हैं। तो जो अब एक मैग्मेटिक पोर्शन जो है, या फिर कह लो एक मैग्मेटिक मटेरियल जो है लार्ज अमाउंट का, वो अंदर ही डीपर डेप्थ में ठंडा होना स्टार्ट होता है, तो इस तरह का बैथोलिथ बनाता है, एक बड़ा सा डोम लाइक स्ट्रक्चर जो बनाता है, ठीक है। They appear on the surface after the denudation process, processes removes the overlying material. अब सर वो तो अंदर ही ठंडे हो गए, उसके बेचारे के तो अरमान ही अधूरे रह गए कि कभी वो जमीन पे आ पाएगा नहीं आ पाएगा। तो ये वाला जो मैग्मा पोर्शन है ये सरफेस पे आएगा, कब आएगा? अगले साल नहीं, लाखों करोड़ों साल में, जब ऊपर की पूरी जो ओवरलाइंग स्ट्रक्चर है ये, मतलब ये ऊपर का पूरा ओवरलाइंग स्ट्रक्चर अगर क्या हो जाता है, डिनंडेट हो जाता है over the period of time, क्या देखते हैं कि ये भी सब पूरा डिसइंटीग्रेशन होगा, टूटेगा, हवा में सैंड बन के उड़ जाएगा सब कुछ। तो जिस दिन करोड़ों सालों में जब ये पूरा स्ट्रक्चर डिनंडेट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, खाली हो जाएगा, तब ये बैथोलिथ ऊपर दिखने लगेगा, ठीक है। देखो प्रकृति अपने आप को बनाती रहती, बिगाड़ती रहती है। तो प्रकृति जो बनाती रहती, बिगाड़ती रहती है, उसी प्रोसेस में क्या होगा कि बैथोलिथ दिखने लगेगी। कब? जब ये ऊपर का जो पूरा ओवरलाइंग स्ट्रक्चर है ये, ये क्या हो जाएगा, only after the denudation process remove the overlying material, ठीक है। डिनंडेशनल प्रोसेस के बाद में जब ओवरलाइंग मटेरियल पूरा खत्म हो जाएगा तो क्लियर हुआ ये। आगे देखो, they cover large area and at times assume depth that may be several kilometre. तो बैथोलिथ जो होते हैं बड़ा सा एरिया कवर करते हैं, कुछ किलोमीटर की उसकी थिकनेस भी होती है, तो बड़ा सा स्ट्रक्चर जो है, बड़ा सा एक इंट्रूसिव रॉक का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा, एक बड़ा सा आ, कह सकते हैं हम क्या, प्लूटोनिक रॉक है ये, ठीक है, बैथोलिथ हो गया। Batholiths are the cooled portion of magma chambers. तो ये मैग्मा चैम्बर्स का जो ठंडा हुआ हुआ पार्ट रहता है, जो मैग्मा ऊपर आ जाता है मैग्मा चैम्बर का बहुत सारा, वो ही बैथोलिथ कहलाता है। बैथोलिथ क्लियर हो गया ना? देखो आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए यहाँ पे, मैंने आपको बता दिया बैथोलिथ क्या है, इसकी हिस्ट्री हमने देखी कि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम इंट्रूसिव रॉक फॉर्म्स को पढ़ रहे हैं कि अंदर भी अर्थ के इंटीरियर में भी रॉक फॉर्म्स बनती हैं, तो उन्हीं रॉक फॉर्म्स में एक वॉल्केनिक लैंडफॉर्म जो होता है वो बैथोलिथ होता है, ठीक है। तो बैथोलिथ को हमने पढ़ लिया।
अब आगे क्या है, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखोगे इस डायग्राम में, ये डायग्राम आपकी बुक में दिया, इसको लेके चलना। आपको दिख रहा है मैग्मा चैम्बर से लगा हुआ पूरा बड़ा सा नीचे से बैथोलिथ है, तो ये पूरा बैथोलिथ हो गया। अब बैथोलिथ से क्या होता है, बहुत सारी कंडक्ट होती है। कंडक्ट ध्यान रखना क्या होती है, तो कंडक्ट जो होती है तो वॉल्केनिक कंडक्ट मतलब एक तरह से एक पाइपलाइन होती है जो क्या करेगी, जिसे हम आगे जाके वेंट बोलने लगते हैं। तो जो मैग्मा चैम्बर से ऊपर मैग्मा ले जाती है, तो ये कंडक्ट्स क्या करके रखती है, जोड़ के रखती है बहुत सारी जगह को। तो पतली सी जो कंडक्ट होती है जिसमें लावा, लावा ऊपर की तरफ फ्लो करता है, ये कंडक्ट ध्यान रहेगी आपको, ठीक है। तो ये कंडक्ट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, अभी आगे आपको समझ में आएगा। जैसे अब अगला स्ट्रक्चर क्या है, लैकोलिथ्स, ठीक है। बैथोलिथ्स के बाद में हम अगला स्ट्रक्चर क्या देख रहे हैं, लैकोलिथ्स। तो लैकोलिथ्स भी आप यहां पे ही समझ लो क्या होता है। बैथोलिथ्स तो ये हो गया, बड़ा है साइज में, लैकोलिथ भी उसी तरह से डोम लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, लेकिन वो बैथोलिथ इतना बड़ा नहीं होता है, ठीक। तो एक कंडक्ट से क्या होगा, एक कंडक्ट से जैसे अगर आप देखोगे कि एक ये पाइपलाइन जो है तो ये लावा ऊपर पहुंचाएगी बैथोलिथ से, लेकिन ऊपर पहुंचने के बाद लावा क्या करता है, लावा एक तरह से शेप लेने लगता है किसका, डोम लाइक स्ट्रक्चर का, ठीक। चलो लैकोलिथ समझते हैं थोड़ा सा। तो these are large dome shaped intrusive bodies with a level base and connected by, uh, by a pipe like conduct from below, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है यहां पे अगर आप देखोगे तो जैसे यहां लेकोलिथ देखो तो बैथोलिथ से एक पाइप लाइक कंडक्ट जो है उस पाइप लाइक कंडक्ट से वो जुड़ा हुआ रहता है, और ऊपर आके क्या होता है, एक लेवल बेस। लेवल बेस मतलब क्या है कि जैसे ये मान लो क्रस्ट है, ठीक है, इसको ऐसे देखना कि आप यहां खड़े हो, ठीक, ये क्रस्ट है पूरी की पूरी। अब यहाँ मैग्मा चैम्बर से जैसे आप देखोगे तो मैग्मा चैम्बर से जो मैग्मा आया था बहुत सारा, तो वो बैथोलिथ के फॉर्म में इस तरह से क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है। अब वो बैथोलिथ से फिर और कंडक्ट निकलती है, तो कंडक्ट निकलने के बाद में क्या होता है कि ये मैग्मा आ रहा है ना नीचे से, मैग्मा आ रहा है तो वो मैग्मा क्या है, डोम लाइक स्ट्रक्चर ले लेता है, ये ऐसा डोम लाइक स्ट्रक्चर ले लेता है मैग्मा, और ये नीचे से लेवल प्लेन रहता है ऐसा, ठीक है। तो यहाँ की क्रस्ट जो है, क्रस्टल पार्ट, अब क्रस्ट में भी अलग अलग तरह की मिट्टी होती है, ठीक है, तो यहाँ की क्रस्टल पार्ट को वो डिसइंटीग्रेट नहीं कर पाता, तो नीचे से लेवल बेस रहता है, पूरा लेवल बेस रहता है, लेकिन ऊपर ऐसा डोम लाइक स्ट्रक्चर ले लेता है, ठीक है, and which is connected by a narrow pipe like conduct from below, ठीक है। तो मैग्मा उसमें इस कंडक्ट से ही आता है, तो ये क्या बनाएगा, ये लैकोलिथ बनाएगा, लैको सी सी बोल रहे हैं, ठीक है, लैकोलिथ आ गया समझ में, तो ये लैकोलिथ हो गया हमारा, ठीक है, इसे मिटा देते हैं अब। तो these are large dome shaped intrusive bodies with a level base and connecting by and connected by a pipe like conduct from below, clear. चलो आगे देखो क्या है, it resembles the volcanic dome of a composite volcano. चलो थोड़ा सा पीछे से कनेक्ट करो उसे, कंपोजिट वॉल्केनो पिछले वीडियो में पढ़ा था ना, तो कंपोजिट वॉल्केनो में क्या मैंने बताया था कि कंपोजिट वॉल्केनो में ऐसा एक तरह से स्ट्रक्चर बनता है, एक माउंट बनता है, एक डोम बनता है। तो it resembles the volcanic dome of composite volcanoes. Difference क्या आ गया, डिफरेंस जरा देखो, तो कंपोजिट वॉल्केनो का डोम भी ऐसे ही रहता है और लेकोलिथ को जैसे देखोगे तो लेकोलिथ का भी डोम ऐसे ही है, बस ये है कि कंपोजिट वॉल्केनो ऊपर दिख रहा है आपको, सरफेस के ऊपर बनता है ये, क्यों? क्योंकि यहां पे लावा बाहर आ गया, विस्कस रहता है, वो कंपोजिट वॉल्केनो बना रहता है, और लेकोलिथ जो है वो अर्थ के इंटीरियर में है, तो ये एक्सट्रूसिव हो गया, ये इंट्रूसिव हो गया, ठीक है, ये वॉल्केनिक रॉक का एक पार्ट हो गया और ये प्लूटोनिक रॉक का एक पार्ट हो गया।
आया ना समझ में? सिंपल है, जबरन नहीं घबराते हैं, ठीक है। फिर आगे क्या है, it can be regarded as the localised source of lava that finds it way to the surface. अब ये लोकलाइज्ड सोर्स ऑफ लावा की तरह है कि कल को क्या होता है, कल को ये अपना रास्ता सरफेस तक भी निकाल सकता है। एग्जाम्पल जैसे हम देखें तो the Karnataka plateau is spotted, is spotted with the domal hills of granite, ठीक है। कर्नाटक प्लेटू जो है हमारा इंडिया में, तो कर्नाटक प्लेटू में आपको डोमल हिल्स जो है, ठीक है, with domal hills of granite, यानी क्या है कि ऐसी डोम शेप्ड हिल्स देखने को मिलेगी ग्रेनाइट की, जो लैकोलिथ हुआ करी होगी आज से करोड़ों साल पहले। तो सर वो तो अर्थ के अंदर थी, मतलब क्रस्ट के अंदर थी, बाहर कैसे आ गई? तो ओवरलाइंग स्ट्रक्चर जिस दिन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो ये लैकोलिथ बैथोलिथ ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। मैंने बताया ना, प्रकृति तो अपना संरक्षण अपना सब कुछ करते रहती है। तो, अ, उसी बीच में क्या होता है कि अगर ओवरलाइंग स्ट्रक्चर खत्म हो जाएगा, पूरा डिनंडेशन प्रोसेस के चलते टूट जाएगा, तो अंदर के जो स्ट्रक्चर्स हैं, इंट्रूसिव लैंडफॉर्म जो है, वो बाहर निकल के आने लगेंगे, ठीक है। ये हो गया। चलो लैकोलिथ के बाद में अब क्या देखो, अब है आपके पास में लैपोलिथ, पैकोलिथ एंड सिल्स, ठीक है। सिल्स और शीट्स जो है तो ये नहीं अच्छे से समझेंगे, पहले लैपोलिथ और, अ, पैकोलिथ समझ लो। तो लैपोलिथ क्या है, as and when the lava moves upward a portion of same may tend to move in horizontal direction where it finds a weak plane, ठीक है। तो जैसे लावा ऊपर धकता है ना, धीरे धीरे लावा ऊपर की तरफ आते जाता है, क्यों? क्योंकि नीचे से और लावा उसको पुश कर रहा है। तो as and when lava moves upward a portion of same may tend to move in horizontal, horizontal direction, ठीक है। इसका डायग्राम हाँ ये रहा। तो जैसे लावा आ रहा है ऊपर से, अब लावा उप-, म-, म-, नीचे से ऊपर की तरफ धका रहा है लावा, लावा, ठीक है, प्रेशर बनते जा रहा है। तो अब क्या होगा कि ये मान लो यहाँ पे जो रॉक है, क्रस्ट का ये जो पार्ट है, ये क्रस्टल पार्ट क्या बहुत हार्ड है, लावा इसमें अभी पेनिट्रेट नहीं कर पा रहा है, लेकिन इधर वाला जो क्रस्ट का पार्ट था ये, ये वीक था। तो अब क्या होता है, लावा इधर की तरफ स्लाइड कर जाता है हॉरिजॉन्टल वे में, ठीक है, लावा इधर की तरफ सीप कर जाता है, पेनिट्रेट कर जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसको इधर वीक, अ, कह सकते हैं रॉक स्ट्रक्चर मिल गया, वीक रॉक स्ट्रक्चर मिल गया, तो लावा इस तरफ पेनिट्रेट कर गया। तो अब इस तरफ पेनिट्रेट कर जाएगा तो फिर वो एड़े टेढ़े मेढ़े कैसे भी शेप बनाएगा, ठीक है। अब वो जब शेप बनाएगा ना, तो उसी में जो सॉसर शेप्ड ऐसा, मतलब जैसे चाय का मग रहता है और सॉसर रहता है ना, कप बसी जिसे कहते हैं, तो वो वैसा शेप ले लेता है, ऐसा दोनों जैसा, ठीक है, ऐसा, अ, कॉन्केव टाइप का जो, अ, शेप ले लेता है, con-, कॉन्केव टू the sky, ठीक है, स्काई के टुवर्ड्स ऐसा कॉन्केव शेप बना लेता है। ये जो लावा का स्ट्रक्चर इस तरह से अंदर, अ, कूल डाउन होने के बाद में ऐसा शेप जो बनाएगा तो वो लैपोलिथ कहलाएगा। आगे ना समझ में, सिंपल सी चीज है। तो, अ, as and when the lava move upwards the portion of the same, the portion, uh, a portion of the same may tend to move in the horizontal direction where it finds a weak plane, और जहां weak plane मिला वहां penetrate कर जाएगा। It may get rested in different forms, अलग-अलग फॉर्म ले सकता है। In case it develops into a saucer shape, saucer shape अगर बना लिया, concave to the sky body, sky की तरफ ऐसा अगर ऊपर की तरफ जैसा स्काई है, जैसे ये जमीन है ना, और यहाँ पे इस तरह से लावा ने अगर, अ, पेनिट्रेट करके, अ, वीक जोन में ऐसा शेप बनाया, सॉसर शेप, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे लैपोलिथ। ऐसा स्ट्रक्चर अगर मिलेगा इंटीरियर में, कभी इंटीरियर में जाओ घूमने और ऐसा स्ट्रक्चर देख लो, तो उसे क्या नाम दोगे, लैपोलिथ, ध्यान रहेगा। फिर लैपोलिथ के बाद में जैसे क्या है, पैकोलिथ, तो पैकोलिथ क्या है समझो, a wavy mass of intrusive rock, ठीक है, a wavy mass of intrusive rocks at times is found at the base of synclines और at the top of anticlines in folded igneous country, ठीक है। अब देखो जिसने टॉपिक पहले वाले अच्छे से पढ़े ना वो बहुत अच्छे से कनेक्ट करेगा यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया था, पी वेव्स एस वेव्स बताया था। पी वेव्स एस वेव्स में क्या होता है, एस वेव्स जो रहती है स्पेसिफिकली वो क्या करती है, वो इस तरह से एंटीक्लाइन, ठीक है, एंटीक्लाइन सिंक्लाइन डेवलप करती चली जाती है, ठीक है, क्योंकि वो वेव जो है तो वो क्या करती है, अर्थ सरफेस को हॉरिजॉन्टल मूव करवा देती है ऐसी। और पी वेव्स का काम क्या रहता है, पी वेव्स तो कहीं पे एक तरह से देखा जाएगा तो डायरेक्ट प्रपोर्शन क्या रहता है उसका, जिस प्रपोर्शन में वेव चल रही है उसी प्रपोर्शन में वो टेंशन डेवलप करवाती है। लेकिन इनका काम क्या होता है एस वेव्स का, कि एस वेव्स ऐसे एंटीक्लाइन सिंक्लाइन बनाती है। समझाया था मैंने अर्थक्वेक वेव्स में। तो एंटीक्लाइन सिंक्लाइन जब बनाती है तो उस बीच में क्या होता है समझो कि जैसे अगर आप देखोगे यहां पे कि एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन के जो बेस रहते हैं तो उन बेसिस पे अगर क्या होता है, उन बेसिस पे जब लावा स्टोर हो जाता है, ठीक है, तो वो क्या बनेगा, वो जो लावा स्टोर होगा वो आपका पैकोलिथ बनेगा। ध्यान रहेगा पैकोलिथ, तो इस तरह से पैकोलिथ भी हमारा बन गया। तो wavy mass of intrusive rock at times is found at the base of syncline, ठीक है, बेस ऑफ सिंक्लाइन, सिंक्लाइन के बेस पे ऐसा मिल जाएगा आपको, ठीक है, ये सिंक्लाइन एंटीक्लाइन जो रहते हैं तो उनके बेस पे देखने को मिल जाएगा आप, ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, और एंटीक्लाइन के आपको कहाँ देखने को मिल जाएगा, आ, हाँ, top of anticline and the top of anticline. तो ये जो चीजें देखने को मिलेगी इन्हें इग्नियस रॉक कहा जाता है। Such wavy material, such wavy material have a definite conduct of source beneath in the form of magma chamber. अब ये क्या हो रहा है, क्रस्टल पोर्शन में हो रही है सारी एक्टिविटी, ठीक है। अब यहीं से मैग्मा चैम्बर से क्या रहता है, मैग्मा चैम्बर से एक इनको कंडक्ट मिला हुआ रहता है। अब लावा यहां पे हवा में उड़ के थोड़ी ना आएगा, अंदर हो रहा ना ये तो सब कुछ, तो वो लावा यहां तक पहुंचा कैसे, तो लावा एक कंडक्ट के थ्रू, एक पाइप लाइक, एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर के थ्रू यहां पहुंचा है, ठीक है। तो वो कंडक्ट के थ्रू उसका क्या रहता है, कह सकते हैं एक सोर्स ऑफ लावा रहता है। तो such wavy material have a definite conduct as a conduct to a source beneath in the form of magma chamber, subsequently develops as batholith. और क्या होता रहता है, अब धीरे से यहां से लावा चैम्बर से इसे क्या मिलता रहेगा, लावा मिलता रहेगा ना। तो ये जो आज पैकोलिथ है ये कल को क्या बन जाएंगे, और बड़े होते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे, और फिर क्या बन जाएंगे, बैथोलिथ बन जाएंगे। आया ना समझ में? तो उस तरह से आप कह सकते हो phacolith are the early stages of batholiths, ठीक, ये हो गया। तो these are called the phacoliths. Phacoliths clear हुआ? तो अब आपको दो मिनट लूंगा मैं आपके, और आपको थोड़े से पहले ये ये चार शब्द में कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसमें हम एक बार क्लैरिटी कर ले। बैथोलिथ बहुत बड़े स्ट्रक्चर जो होते हैं, जो मैग्मा कूल डाउन, मतलब मैग्मा चैम्बर को ही कह लो ठंडा हो गया एक तरह से। बैथोलिथ के बाद में जैसे अगला क्या देखा आपने, लैकोलिथ, ठीक है। तो लैकोलिथ क्या है, डोम लाइक स्ट्रक्चर जो बन जाता है कंडक्ट से कनेक्ट होने के बाद में, और वो किस तरह से दिखता है, एक तरह से आप कह सकते हैं जो कंपोजिट volcanoes रहते हैं, तो कंपोजिट वॉल्केनो के टाइप के रहते हैं, बस ये फर्क हो जाता है कि वो अंदर है, वैसा स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। फिर उसी के बाद आप आगे जैसे देखोगे तो लेपोलिथ और पैकोलिथ, तो लेपोलिथ आपके क्या हो जाते हैं, जो सॉसर शेप्ड रहते हैं, ठीक है, और पैकोलिथ क्या रहते हैं, तो पैकोलिथ सिंक्लाइन एंटीक्लाइन के बेस और टॉप पे आपको देखने को मिल जाएंगे, और ये मतलब एक समय के बाद में बड़ा स्ट्रक्चर ले सकते हैं, बैथोलिथ बन सकते हैं, ठीक है। अब क्या है, सिल्स, ठीक है, तो इसमें तीसरी चीज क्या है, सिल्स है। सिल्स समझ लो जरा क्या है, ठीक। तो the near horizontal bodies, the near horizontal bodies, ठीक है, of the intrusive igneous rocks are called sills और शीट, ठीक है। अब नियर हॉरिजॉन्टल बॉडीज में आप क्या देखेंगे कि जैसे अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, अगर आप जैसे यहाँ पे देखेंगे तो ये सिल्स हैं, जैसे कि कंडिक्ट से लावा आया, लेकिन वो लावा क्या करता चला गया, उसको एक वीक जोन, जैसे आप अर्थ क्रस्ट को देखोगे ना, अलग अलग कलर है, यहाँ पे अलग तरह का आपको मतलब मटेरियल मिलने वाला है क्रस्ट का, यहाँ पे क्रस्ट थोड़ी मान लो कि वीक है, यहाँ पे क्रस्ट और वीक है तो यहाँ पे और स्ट्रांग हो गई है। तो ऐसे क्रस्ट में भी अलग अलग लेयर रहती है, जिस तरह से इंटीरियर में क्रस्ट, मेंटल और कोर बोलते थे, तो वैसे क्रस्ट में भी अपने आप में लेयर होती है। तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है कि आ, कंडिक्ट से जो लावा आ रहा है उसको अगर एक वीक जोन मिल गया तो वहां पे सिल्स के फॉर्मेट में और शीट्स के फॉर्मेट में वो स्प्रेड हो जाता है। तो near horizontal bodies of intrusive igneous rocks are called sills और शीट। सिल्स और शीट में क्या डिफरेंस हो जाता है, तो जो थिनर वंस रहती है, अगर ये शीट जो मतलब ये जो लावा स्प्रेड हुआ हॉरिजॉन्टली, ठीक है, ये पतला रहेगा, थिन रहेगा तो उसे शीट कहेंगे, thinner ones are known as sheets, whereas the thicker ones are known as sills. और अगर थोड़ी मोटी है वो, ठीक है, मोट, आ, थोड़ा मोटे लेवल पे और अगर हॉरिजॉन्टली स्प्रेड हो गई है तो उसे सिल्स कहा जाएगा। शीट्स और सिल्स क्लियर हो गया। अब आगे देख लो अगला क्या है, डाइक्स। डाइक्स में क्या चीज है, तो when when the lava makes its way through cracks and fissures, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि ये क्रस्ट है, क्रस्ट में मैग्मा चैम्बर में से जैसे मैग्मा आ रहा है, ये मैग्मा आ रहा है, ठीक है। अब क्रस्ट के अंदर भी बहुत सारे क्रैक्स हैं, फिशर्स हैं, तो क्रस्ट के अंदर जैसे एक क्रैक यहां पे था ये, ठीक है, एक क्रैक यहां पे था, तो अब ये लावा क्या करता है, लावा अगर अपना रास्ता ढूंढ लेता है, if the lava makes its way through cracks and fissures developed in the land, it solidifies almost perpendicular to the ground. Perpendicular to the ground, जैसे ये ग्राउंड है तो ग्राउंड के परपेंडिकुलर आप देख रहे हो कि ये क्रैक थी, तो उस क्रैक में क्या होता है, उस क्रैक में ये लावा यहाँ पे जम जाता है पूरा, ठीक है, एंड it solidifies, तो वहां पे ठंडा होने के बाद में वहीं के वहीं सॉलिडिफाई हो गया। Perpendicular, it is perpendicular to the ground. तो तब जो स्ट्रक्चर बना उसे क्या कहा जाता है, तब जो स्ट्रक्चर बना उसे डाइक्स कहा जाता है। डाइक्स ध्यान रहेगा, ठीक है। तो डाइक्स क्या है कि वो जो लावा है वो जब ठंडा हो जाए, जैसे यहाँ पे देखो इसमें और क्लियरिटी मिलेगी आपको, ये डाइक्स, ठीक है, कि ये हमारे डाइक्स हैं कि लावा जो है तो लावा क्या हो गया, perpendicular to the ground, when it solidifies it is known as dikes, ठीक। ये सब अंदर हो रहा है और अर्थ के, इसीलिए हम इसे प्लूटोनिक या फिर इंट्रूसिव रॉक के फॉर्मेट में पढ़ रहे हैं। क्लियर हुआ? तो ये डाइक्स बन गए। Found commonly in western Maharashtra area, western Maharashtra वाला जो एरिया है, ठीक है, वेस्टर्न महाराष्ट्र वाला जो एरिया है इधर, तो यहाँ पे आपको डाइक्स मिलेंगे ऐसे। अब ये डाइक्स एक तरह से कंडक्ट का काम भी करते थे, एक पाइपलाइन का काम भी करते थे, तो इन्हीं डाइक में से क्या निकला है, these are considered as the feeders for the eruption that led to the development of Deccan traps. मैंने आपको बताया है कि फ्लड बेसाल्टिक जो प्रोविंसेस थी, वो जो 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 टाइप ऑफ वॉल्केनो में पढ़ के आए कि ऐसे volcanoes जो क्या है कि बहुत फ्लूइड थे, बहते चले गए बहते चले गए और बड़ी बड़ी लैंडफॉर्म बन गई। तो हमारा ये जो डेक्कन ट्रैप बना है ये वॉल्केनिक लैंडफॉर्म है, वॉल्केनिक इरप्शन से ही बना है। अब वो ये जो बना है तो इस पूरे ट्रैप को बनाने के लिए जो लावा सप्लाई हुई है ना, तो ऐसा माना जाता है कि जो डाइक्स हैं वेस्टर्न महाराष्ट्र में, जो इस तरह की डाइक्स थी जो कंडक्ट का काम करती थी, तो उन्हीं से लावा निकल के आया है और लावा पूरा यहाँ पे स्प्रेड हो गया है। ठीक है, तो ये आपस में आपको थोड़ा इवोल्यूशन, जो इवोल्यूशन के बेसिक्स हैं वो समझ में आएंगे कि अच्छा कैसे बना होगा ये पूरा स्ट्रक्चर। क्लियर हुआ ये? तो ये मैंने आपको बहुत सारे क्या बताया, Volcanic Landforms बताए, और इन्हीं Volcanic Landforms के साथ में हमारा चैप्टर जो होता है वो पूरी तरह से कंप्लीट होता है। ठीक है, चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया, सारे टॉपिक्स सब टॉपिक्स हमने सब कुछ बहुत अच्छी तरह से बेहतरीन तरह से पढ़ लिए, सारे कंसेप्ट्स क्लियर कर लिए हैं। आपको अभी भी किसी भी प्रकार का डाउट है कहीं पे किसी भी कंसेप्ट में तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, feel free to ask in comment section. ठीक है, इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज सुनो, Magnet Brains पर क्लास फोर से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी subjects, chapters, topic, sub topic सब कुछ सिस्टमेटिकली पढ़ाया जाता है। ठीक है, आप अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बता सकते हैं Magnet Brains के बारे में, ताकि वो भी घर बैठे निश्चिंत होकर यूट्यूब चैनल से या वेबसाइट से अपना सिलेबस, अपनी क्लास का जो भी मटेरियल है वो सारा घर बैठे कंप्लीट कर सकें। ये चैप्टर कैसा लगा बताना जरूर कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.